दोस्तो यदि आपका एक Facebook ID है और दोस्तो आप अपने Facebook ID पे टू फेक्टर अथांडिकेशन को ओन किया था वो भी अथांडिकेशन एप से और दोस्तो अथांडिकेशन एप से अपने Facebook ID को अथराइज करने पर क्या होता है कि अथांडिकेशन एप से कोड मिलता है और कोड के अलाबा कोई भी आपका Facebook ID को लोगिन नहीं कर सकते है चाहे उसे आपका Facebook ID का इमेल या पर पासवार्ड पता कियो ना चले इससे क्या होता है कि Facebook ID हैक होने से बच जाते है लेकिन दोस्तो काफी सड़े भाइल लोग के साथ क्य अपने Facebook ID को अथांडिकेशन एप से अथराइस तो किया था लेकिन बाद में मूबैल कहीं हो गया है या फिर रिसेट किया है या फिर दोस्तो गलती से अथांडिकेशन एप को अनिस्ट्रॉल कर दिया है और बाद में जब अपने Facebook ID को इमेल आईडी और पासवार्ड डाल क के लोगिन करने जाते हैं तो ऐसे में दोस्तो कोड मांगता है तो कोड तो उसा नहीं मिलेगा क्योंको दोस्तो अथांडिकेशन जो एप है वो तो रिमोब हो चुका है तो दोस्तो यदि आपके साथ भी ऐसा हुआ है और जब भी आप अपने Facebook ID को लोगिन करने जाते हैं त कोड के लोगिन करना चाते हैं तो इसके लिए कैसे का करना है ये जानने के लिए का करना है कि वीडियो को बिणा सुजन और आप देख रहे हैं टेकनिकल टाप सपिर्ट तो चले शुरू करते हैं तो दोस्तो इसके लिए जैसे ही मैं यहाँ पे Facebook एप को open करके log in to another account को उपर press करके यहाँ पे email ID और password डालके login करने का कोशिस करता हूँ तो यहाँ पे आप देख लिए जिके यहाँ पे मुझे code मांग रहा है मतला मुझे यहाँ पे code डालना है तब जाके मैं आपना Facebook ID को login कर पाऊंगा तो दोस्तो मैंने आपना Facebook ID को authentication एप से two-factor authentication को on किया था तो दोस्तो यदि आपने भी आपना Facebook ID को authentication app से या फिर mobile number से two-factor authentication को on किया था और अभी आपके पास वो mobile number नहीं है या फिर दोस्तो authentication एप नहीं है तो ऐसे में दोस्तो आपको तो code नहीं मिलेगा और code के अलबा आप अपना Facebook ID को login नहीं कर पाएंगे तो दोस्तो इस case में आपको यहाँ पे क्या करना है वो आप अभी यहाँ पे ध्यान से देख लिजिए तो दोस्तो code नहीं मिलने पर आपको यहाँ पे क्या करना है के नीचे जो having trouble बाला जो option दिया गया है इस पे आपको प्रेस करना है तो आप जैसे ही प्रेस कर देंगे तो ऐसे में दोस्तों आपके समने कुछ steps दिखाया जाएगा तो दोस्तों आपके यहाँ पे टू स्टेफ फॉलो करना है पहला है internet email address दूसरा है upload your ID तो दोस्तों आपको यहाँ पे नेक्स्ट बाले option पर प्रेस करना है उसके बाद आपको यहाँ पे न्यूँ इमेल ID डालना है तो एक न्यूँ email ID आप बना लीजिएगा या फिर आपके पास जो email ID है उसी email ID को आप यहाँ पे डाल दीजिएगा और ओही email ID सेम डूसरा नीचे फिर डाल के confirm कीजिएगा उसके बाद दोस्तों आपके समने कापी सड़े ID का option दिखाया जाएगा जिसमें से किसी भी ID को आ प्रहसे पर दोस्तों आपके समने कुछ step सा दिखाया जाएगा तो आपको यहां पर आपना ID का फोटो ले लेना है जैसे के मैंने इहां पर Muニ टार्टाट ले लिया है उसके अब आपको यहां पर नीची आना है और यहां पर संमिट पर अप्सित करना है तो आप यह सम्पीट कर देंगे अ sahप पर जाएगा तो दोस्तों आप यहां पर जो इमेल आदि देंगे दोस्तों उसी meani पर ही फेस्बुक टीम के तरफ से मेल किया जाएगा जैसे कि यहां पर बताया गया है कि उसके वद वेट करना है फेस्बुक टीम के तरफ से अपको एक मेल किया जाएगा तो दोस्त आपके फोन में जो आपका जीमेल एप है उस जीमेल एप को प्लेश्ट से सबसे पहले अपडेट कर लीजेगा नहीं तो दोस्तों मेल नहीं भी आ सकता है जैसे कि मैंने यहां पर मैं उसके टेफ जितने के अंदर मुझा जैसे के ऊंदर मुझा तर देख सकते हो यहां पर आप देख लिजिये कि मताया अगया है कि थेंक्स फॉर कणंफर्मिंग युवर आइडेटी ती फिस गिफ दा लिंक बिलेओ तो फिनिस्थ दा एकाउं रिकवरी प्रोसेस तो यहां पे जो लिंक दिया गया है इस लिंक पे प्लेस करके मैं अपना फेस्बुक आइडी को डिकवर कर सकता हूँ आपको इस टैप से लिंक दिया जाएगा जिससे अपको प्रेसिकर करना है और को आप्वा गालगों अनुपार ब्रॉशम में इसे ओनिशन और उप्रस meerरा है आप को शे प्रेकलर गाया है तो इन दौन को अप्षें गया है कि यह एकाउंट इस अनलोग तो आपके आप लोग को और एक बड़ अपना फेस्बुक आड़ी को लोग इन करने का कोशिस करता हूं तो यहाँ पे आप देख लिजिए कि मुझे यहाँ पे कोट डालने के लिए बोला जा रहा है जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं तो दोस्तो आपको क्या करना है वो आप अभी ध्यान से देख लिजिए तो इस पेज़ पे आने के वाद दोस्तो मतलब इस लिंक में प्रे का पर सरा पर मिलेगा तो आपके यहान पर इसे उल्स 502 का घुदा करने कसली प्रक्राने के लिए प्रॉफ करने पर इस उप्रेस्ट का यहाँ पर आप थेस्बॉक आईडिका पासवर्च लेकर एक और यहां पर continue कीजिएगा continue करते ही दोस्तों आप यहाँ पर देख लिजिए कि टू-factor authentication वाला पेज यहाँ पर ओपन हो चुका है जो कि यहाँ पर अभी ओन है अब देख सकते हैं तो यदि आप अपने Facebook ID को authentication app से या फिर mobile number से या फिर security key से तू-factor ID का तू-factor authentication ओफ हो जाएगा है जैसे दोस्तों यहाँ पर यह मेरा ओफ हो चुका है तो चले दोस्तों अभी मैं अपना Facebook ID को login करके आप लोगों को दिखा देता हूँ तो जैसे मैं यहाँ पर Facebook app को open करके यहाँ पर Facebook ID का email ID और password डालके यहाँ पर सिंप्ली से login ID without code के login हो जाएगा जैसे के मेरा Facebook ID यहाँ पर खुल चुका है लेकिन दोस्तों आप लोगों के चीज में बता दू कि आपको अपना Facebook ID को है खोने से बचाने के लिए टू-factor authentication वाला option को ओन करके रखना होगा तो भाई लोग आप अपना Facebook ID को ऐसे ही रिकोबार कर लीजिएगा उसके बाद फिर से टू-factor authentication को अन कर लीजिएगा अपना न्यू नंबर से यह फिर न्यू अथान डिकेशन एब से तो दोस्तों इसी तरह से ही आप अपना Facebook ID को जो टू-factor authentication है उससे आप बंद कर सकते हैं मतलब आप कर सकते हैं उस सब्सक्राइब नहीं किया है तो निचे दिया गया लाल क्राणर कर सब्सक्राइब बिटन को किलिक करके साथी में बिल लेकम को दवा के ओल व्रेल्स पर दावा लेना है इससे किया हो कि जब भी मैं कोई ने विडियो डालूँगा तो इसका नोडिफाई कर दिया जाएगा तो चले दोस्तों आज के लिए बाई मिलते है एगला विडियो पर